हेलो एवरीवन, मैं राजू भंडारी आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल electrical adda में। तो आज हम जो फिजिक्स के फिजिक्स है class 12th की, उसका नया टॉपिक लेकर आए हैं। तो कल हमने पृथ्वी का चुंबकत्व के बारे में पढ़ा था, ठीक है। आज हम पढ़ रहे हैं उसी के कुछ, उसी में कुछ डेफिनेशन आती है, ठीक है, उनको हम ये पढ़ रहे हैं। तो जिसमें सबसे पहली डेफिनेशन आती है दिकपात कोण। क्या बोलते हैं? दिकपात कोण। तो इस ये क्या होता है? तो कल मैंने आपको एक चीज बताया था, भौगोलिक याम्योत्तर। भौगोलिक याम्योत्तर क्या होता है? जो आपका आ, जो मेन ये परमानेंट नॉर्थ और परमानेंट जो साउथ होता है, ठीक है, जिसे हम ज्योग्राफिकल नॉर्थ ज्योग्राफिकल साउथ लेते थे, वो इसको हम भौगोलिक याम्योत्तर बोलते थे। यानी जो जो तत, जो तल यहां से पास होता था आपका, ठीक है, जो तल भौगोलिक जो आपके क्या होते हैं पोल होते हैं उनसे पास होता है, उन, उसको हम भौगोलिक याम्योत्तर बोलते थे। और जो तल कहां से पास होता था आपका, जैसे सपोज ये पृथ्वी है, ठीक है, ये पृथ्वी है, तो जो उसके चुंबकीय याम्योत्तर से पास होता है, यानी चुंबकीय पोल जो होते हैं आपके, जिसको हम एनएम और एसएम लेते थे, ठीक है, तो इनसे जो तल पास होता था उसको हम चुंबकीय याम्योत्तर बोलते थे, ठीक है, कोई भी तल जो इनसे पास होता था, तो उनके बीच का जो एक कोण बनता है ना, ठीक, उसी को हम बोलते हैं दिकपात कोण। आया समझ, समझ में? भौगोलिक याम्योत्तर एवं चुंबकीय याम्योत्तर के बीच बनने वाले कोण को क्या बोलते हैं? दिकपात कोण बोलते हैं, ठीक है। यानी जब भी आप किसी चुंबकीय सुई को क्या करोगे, यहां पे क्या करोगे, रखोगे, किसमें, पृथ्वी पे रखोगे, तो वो क्या होगी, हमें आ, किस दिशा में रुकेगी, वो रुकेगी इस, इस दिशा में जाके रुक जाएगी, ठीक है। यानी जो ये आपका चुंबकीय याम्योत्तर है ना, इस पे जाके इस तरीके से रुक जाएगी, ठीक है, ऐसे ऐसे, यानी उसका जो चुंबकीय सुई का नॉर्थ और साउथ इस तरीके से रुक जाएगा। तो वहां पे जो कोण बनेगा आपका, उसी को बोलेंगे हम दिकपात कोण, ठीक है। अब हम सेकंड पढ़ते हैं नति कोण, यानी angle of dip किसे बोलते हैं, ठीक। तो जैसे दिकपात कोण होता है ना, दिकपात कोण का भी मान क्या होता है, हर जगह अलग अलग होता है। यानी आप यहाँ पे ले रहे हो तो अलग होगा, यहाँ अलग होगा, हर हर जगह यहाँ पे, मतलब पृथ्वी के अलग अलग स्थान पे ये जो आपका angle of declineation बनता है, यानी दिकपात कोण बनता है, वो अलग अलग बनता है, ठीक है। वैसे नति कोण भी क्या होता है, अलग अलग स्थानों पे अलग अलग बनता है। तो जैसे हम पहले लेते हैं, जैसे ये वाला डायग्राम मैं दोबारा बना लेता हूँ। तो जैसे आपकी पृथ्वी है, ठीक है, इसका ये एन जी हो गया, ये एस जी हो गया, ठीक है, भौगोलिक याम्योत्तर, ठीक है, और एक बन गया आपका चुंबकीय याम्योत्तर इस तरीके से, ठीक है, या इसे चुंबकीय ध्रुव बोल लो, इसे भौगोलिक ध्रुव बोल लो आप, ठीक। अब क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे मान लो आपने चुंबकीय सुई को कुछ इस तरीके से लटकाया जो फ्री है घूमने के लिए, ठीक है, वो क्षैतिज दिशा में भी घूम सकती है और ऊर्ध्वाधर भी इस तरीके से भी घूम सकती है, यानी इस तरीके से, ठीक। तो जब आपने चुंबकीय सुई को इस तरीके से रखा तो जब वो कहाँ पे आई, चुंबकीय ध्रुव पे आई, तो चुंबकीय ध्रुव पे जाने पे वो क्या हुआ, वो क्षैतिज से क्या हुई, कुछ इस तरीके से झुक जाती है, ठीक है, नब्बे डिग्री पे इस तरीके से, यानी इस तरीके से, यानी ऊर्ध्वाधर दिशा में झुकती है। जैसे मान लो ये है ना, ये हिस्सा नीचे ऐसा चल जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। तो इसको बोलते हैं हम नति कोण या angle of dip, ठीक। तो होता क्या है, जैसे आप क्या है चुंबकीय ध्रुव यानी यहाँ पे आते हो तो चुंबकीय सुई जो होती है वो इस तरीके से झुक जाएगी, ठीक है, इस तरीके से, और इस वाले पे भी जाओगे तो इस तरीके से झुक जाएगी, ठीक। तो उसी को बोलते हैं हम नति कोण, यानी क्षैतिज। क्षैतिज क्या हो गया, जैसे मान लो ये, ये अभी क्षैतिज हो गया, पृथ्वी का क्षैतिज हो गया ना, तो अभी पृथ्वी का मतलब पृथ्वी भी ऐसे, पृथ्वी का भी ये तल हो गया और ये भी तल, तो ये क्षैतिज है यहाँ पर से, तो ये क्या होगा, इस तरह से झुक जाएगा, ये पृथ्वी हो गई जैसे, तो इस तरीके से नब्बे डिग्री में, ठीक। तो ध्रुवों पे क्या होता है, नब्बे डिग्री पे को ये झुकता है आपका, यानी नति कोण का जो मान होता है नब्बे डिग्री होता है, वो नोट में लिखा है मैंने। और एक होती है चुंबकीय जो आपके निरक्ष होते हैं, ये जहां पे मैंने कल बताया था कि चुंबकीय सुई क्या होती है, यहाँ पे मैंने बताया था आपको चुंबकीय ध्रुव कैसे निकालते थे, ये सब मैंने पिछली वीडियो में बताया है। तो जहां पे चुंबकीय सुई क्या होती है, झुकती थी आपकी, ठीक है, ऊर्ध्वाधर झुकती थी, उसको हम चुंबकीय ध्रुव बोलते थे। और जहां पे आपकी चुंबकीय सुई क्या होती है, क्षैतिज रहती थी इस तरीके से, यानी एन और एस एम में तो ये इस तरीके से झुक जाएगी, या तो ऐसे एन, जब एन है तो एन झुक जाएगा, ठीक है, और इधर एस झुक जाएगा, इस साइड एस झुकेगा, ठीक। तो यहाँ तो आपकी ऊर्ध्वाधर घूमती थी और यहाँ पे जो चुंबकीय सुई रहती थी वो क्षैतिज रहती थी आपकी, ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे क्या रहती थी, क्षैतिज रहती थी, ठीक। तो यहाँ पे जो नति कोण का मान होता है ना वो शून्य होता है, क्योंकि यहाँ पे ये झुकती नहीं है। जैसे पृथ्वी का तल ये है तो ये चुंबकीय सुई भी इसी तरीके से रहेगी, नहीं क्षैतिज दिशा में ही रहेगी। यहाँ पे क्या होती है, ऊर्ध्वाधर हो जाती है आपकी, ठीक है, इस तरीके से, ठीक। तो यहाँ पे नति कोण का मान क्या होता है, शून्य होता है। आए समझ में? तो ये डेफिनेशन आपको याद रखनी है। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर मान लो मैं क्षैतिज को इस तरीके से लेता हूं एच, ठीक है, और इसे मैं ऊर्ध्वाधर लेता हूं वी, तो यहाँ पे जो जितना झुकेगी ना ये चुंबकीय सुई क्षैतिज से जितना झुकेगी उसको हम लेते हैं थीटा, ठीक है, इसको ले लिया मैंने थीटा, और इसको ले लेते हैं हम बीई। बीई का मतलब है ये क्या है, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र, यानी ये जो जितना आपकी चुंबकीय सुई झुकेगी वो आपको क्या बताएगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा बताएगी। क्या बताएगी कि उस दिशा में पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है।
तो ये बीई जो है आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताती है, ठीक है। आप इसको परिणामी चुंबकीय क्षेत्र भी बोल सकते हैं, परिणामी चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है, बीई। तो अब हम क्या करते हैं, इसके क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक का मान निकालते हैं, ठीक। तो अगर आप यहाँ पे इसको घटकों में तोड़ो तो आपको पता है बीई जिसके साथ थीटा कोण बनाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको क्षैतिज घटक बोलते हैं, तो इसको हम कॉस थीटा लेते हैं, ठीक है। और जो ये जिसके साथ कोण नहीं बना रहा है उसको हम बीई साइन थीटा ले लेते हैं, ठीक। तो यहाँ पे जो एच का मान है, जो किसका क्षैतिज घटक है, जो क्या है क्षैतिज घटक, उसकी वैल्यू क्या होगी एच की, तो ये होगी बीई कॉस थीटा, ठीक है। और जो ऊर्ध्वाधर घटक है वी, उसको लेंगे हम V BE sine theta, ठीक है। अब हम इन दोनों के जो ये हमने 90 डिग्री और ये देखे ना, वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो अगर हम क्या कहाँ देखें, चुंबकीय ध्रुवों पे देखें, चुंबकीय ध्रुवों पर यानी यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे, यहाँ पे आपको पता है 90 डिग्री में झुक रही तो थीटा की वैल्यू कितनी रख दो यहाँ पे 90, तो यहाँ पे एच की मान कितना आएगा, एच का मान यहाँ पे आएगा आपका, देखो यहाँ पे कॉस 90 जीरो होता है तो पूरा क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है। और इस वाले में रखोगे 90 तो 1 होता है, तो v बराबर BE, ठीक है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जो चुंबकीय सुई होगी ना वो क्षैतिज दिशा में नहीं झुकेगी, क्षैतिज दिशा में उसकी वैल्यू क्या है जीरो, जो भी हो गया उसका कहाँ होगा ऊर्ध्वाधर दिशा में, ठीक है, यानी वो इस तरह के झुक जाएगी, कहाँ पे ध्रुवों पे, यहाँ पे और यहाँ पे क्या होगा, जो जितना भी ये झुकेगा ना नीचे की तरफ वो क्या बताएगा, चुंबकीय क्षेत्र को बताएगा। V की वैल्यू जो है BE है। ऐसी हम चेक कर लेते हैं, ऐसी हम इसको चेक कर लेते हैं चुंबकीय निरक्ष में यानी इक्वेटर पे, ठीक है। तो इक्वेटर में क्या रखेंगे, थीटा की वैल्यू जीरो डिग्री, ठीक। तो यहाँ पे अगर जीरो रखेंगे, पहले इसमें देखते हैं, तो एच क्या हो जाएगा, कॉस जीरो की वैल्यू क्या होगी वन, तो एच बराबर BE होगा, और यहाँ पे जीरो रखेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, यानी v इक्वल टू जीरो। तो यानी निरक्षों पे क्या होता है, जो भी, क्योंकि ये क्या होती है चुंबकीय सुई क्षैतिज में ही रहती है, तो इसलिए जितना भी वो क्षैतिज में रहेगी तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगी, ठीक है। और ऊर्ध्वाधर घटक तो इसका जीरो हो जाएगा। तो यहां से आपको समझ में आ रहा होगा। तो इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड कर दो, तो यहां से हमारा एक फॉर्मूला और बनेगा, equation one plus equation two को ऐड कर दें अगर हम, तो क्या बनेगा, और इसका स्क्वायर भी कर दें, ऐड मतलब स्क्वायर करके ऐड कर दें अगर हम, तो h का स्क्वायर प्लस v का square equal to B E का square cos square theta plus B E का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा। तो यहां से एच स्क्वायर वी स्क्वायर, यहाँ से बी ई की वैल्यू निकाल दो, बी ई स्क्वायर बाहर आ जाएगा तो क्या बचेगा, cos square theta plus sine square theta, इसकी वैल्यू वन होती है, तो ये बन जाएगा एच स्क्वायर वी स्क्वायर, इसका स्क्वायर हटाएंगे तो इसमें रूट लग जाएगा बी ई, तो यहाँ से ये बी ई की वैल्यू भी निकल गई, ठीक है। इस पे आपके न्यूमेरिकल आते हैं।
इसी तरीके से हम इसका एंगल भी निकाल सकते हैं। अगर आपने समीकरण वन और समीकरण टू को क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, तो H upon V equal to क्या होगा, B E cos theta upon B E sine theta. तो यहाँ से बी ई से बी ई कट गया, तो ये क्या बनेगा आपका, सॉरी मैंने क्या कर दिया, इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से डिवाइड करना था, ठीक है। तो यानी V upon H equal to B E sine theta upon B E cos theta. तो यहाँ से बी ई से बी काटा, sine theta upon cos theta कितना होगा, टेन थीटा। तो, तो वी अपॉन एच क्या हो गया, टेन थीटा। तो यहाँ से आप एंगल भी निकाल सकते हो, थीटा की वैल्यू है। थीटा क्या होगा, टेन इधर जाएगा इनवर्स में, तो वहां से थीटा की वैल्यू भी निकल जाएगी, ठीक। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। कुछ फॉर्मूले यहाँ पे जो जिस पे न्यूमेरिकल आते हैं, बाकी नति कोण क्या होता है, दिक, दिकपात कोण क्या होता है, इसको भी मैंने आपको समझा दिया है। तो थैंक यू.